Hello students, welcome to S S C preparation become smart successful champion. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे how to draw a line parallel to a given line from a point outside it. Construction बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग ड्रा करते हैं एक लाइन। जैसा कि हमें क्वेश्चन में गिवन है draw a line parallel to L, तो सबसे पहले हमने एक लाइन ड्रा कर ली और उस लाइन का नाम होगा एल। तो ये एक हमने लाइन ड्रा कर ली, ये इस लाइन का नाम है एल। अब हमें इस लाइन के पैरेलल एक और लाइन यहाँ पर ड्रा करनी है और हमें गिवन पॉइंट पी है जो आउटसाइड the line है। तो first of all we take the point P and this point is outside the line. अब हम क्या करेंगे, अब हम इस पॉइंट पी को इस लाइन के साथ ज्वाइन कर लेंगे। हम एक लाइन ड्रा करेंगे जो इस पॉइंट पी से पास कर रही है और हमारी लाइन को टच कर रही है। ओके, अब जो ये पॉइंट P है, हमें इस पॉइंट से एक ऐसी लाइन ड्रा करनी है जो नीचे गिवन लाइन L है ये उसके पैरेलल है। इसको करने के लिए सबसे पहले आप क्या करिए, इस पॉइंट का नाम आप O रख लीजिए। आप जो एंगल हमारे पास बन रहा है पी ओ एल, इस एंगल को हम मेज़र करेंगे। P O L, this angle P O L, ये एक एक्यूट एंगल है इस वक्त। इस एंगल को हम लोग मेज़र करेंगे और सेम एंगल हम लोग बनाएंगे पॉइंट P के ऊपर। लाइन को थोड़ा सा और एक्सटेंड कर लेती हैं, थोड़ी छोटी है। ओके, तो चलिए एंगल पी ओ एल को मेज़र करने के लिए और यहाँ पर बनाने के लिए सबसे पहले तो इस एंगल को हमने बना लिया। अब जितनी ये ये आर्क जितनी आपने लगाई, सेम आर्क आप पॉइंट पी के ऊपर लगाइए। हम लोग एंगल जो है वो कॉपी कर रहे हैं, जो एंगल ओ है सेम एंगल हमें पी के ऊपर बनाना है। तो यहाँ ओ के ऊपर कंपास का पॉइंटर रखते हुए आर्क हमने लगा ली। अब देखिए ये एंगल है कितना बड़ा, कंपास का पॉइंटर खोलिए और ये एंगल इतना है अप्रॉक्सीमेटली, ये देखिए। तो हमने यहाँ से इसको मेज़र कर लिया। अब यहाँ पर कंपास का पॉइंटर रखें इस पॉइंट के ऊपर और यहाँ पर आप लगा दें एक आर्क। एंगल बन गया। जितना एंगल ओ था उतना ही एंगल हमने बना दिया पी के ऊपर। कंपास का पॉइंटर हमने कहाँ रखा है, पी के ऊपर। तो पी को और इस पॉइंट को आप ज्वाइन कर दीजिए। देखिए तो नीचे हमारी लाइन L है और जो ये लाइन ऊपर है इसको अगर मैं L dash ले लूँ तो लाइंस L और L dash दोनों क्या हैं, एक दूसरे के पैरेलल बन गई। Line L and L dash ये कैसी हैं, पैरेलल लाइन है। सबसे पहले क्या किया, एक लाइन L draw की, P एक पॉइंट लिया आउटसाइड, फिर हमने पॉइंट P को लाइन के साथ मिला दिया। फिर जो हमारे पास यहाँ एंगल बना, ये एंगल हमने मेज़र किया।
और इस एंगल के जितना बिल्कुल सेम एंगल, जितना ये एक्यूट एंगल है उतना ही एंगल हमने पॉइंट पी के ऊपर बनाया। ये जो हमने एंगल बनाया, दोनों एंगल्स का मेज़र क्या है, सेम है। फिर हमने P के ऊपर एंगल बनाया है तो P से लाइन जाएगी, दोनों लाइंस को मिला दिया। तो जब लाइंस L और L dash आई, ये दोनों क्या थी, एक दूसरे के पैरेलल थी। वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मैथमेटिक्स के अदर वीडियोस देखने के लिए चैनल ssc preparation को विजिट करें। लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर भी जरूर करें। Thanks for watching.